नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि इससे पहले मैंने वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दे ही दिया था कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो डीएलएड का रिजल्ट जारी किया गया है, जो लोग क्वालिफाई कर चुके हैं वो अपना जो काउंसलिंग का फॉर्म है वो कैसे भर सकते हैं। लेकिन अभी जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो इसका ऑफिशियल नोटिस है उसको जारी कर दिया गया है कि आपका जो काउंसलिंग का फॉर्म है वो कब से लेकर जो है कब तक फिलअप करना है, किस तरह से जो है कॉलेज का सिलेक्शन करना है। इसके साथ ही साथ उसमें जो भी इम्पोर्टेंट डेट है, जैसे कि आपका मेरिट लिस्ट फर्स्ट वाला कब आएगा, सेकेंड कब आएगा, इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी यहाँ पे उपलब्ध करवा दी गई है। एप्लीकेशन फ़ी की रिगार्डिंग यहाँ पे जानकारी आ गई है, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे। और अभी तक आपने टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो उसका लिंक हम नीचे दिया हुआ है, प्लीज़ जाकर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे नोटिस हम उपलब्ध करवाते हैं। देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ये नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है। आप देखेंगे तो चौबीस छब्बीस में जो भी आपका एडमिशन होने वाला है ना डीएलएड में, उसके जो काउंसलिंग प्रक्रिया है, ऑनलाइन आवेदन है, उसको लेकर यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है। इसमें इन्होंने बताया हुआ है कि जो भी स्कोर कार्ड के आधार पे आपका डीएलएड में काउंसलिंग का जो फॉर्म है ना, वो आपका बीस छः यानी कि कल से लेकर छब्बीस छः के बीच में आपको जो है ऑनलाइन जो इसका कॉमन फॉर्म होता है वो आपको भरना होगा। और इसी पीरियड में आपको जो है पेमेंट करने के बाद अपना जो भी कॉलेज का सिलेक्शन होता है वो आपको करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने डेट सबसे पहले तो कंफर्म कर दिया हुआ है कि कल यानी कि 20 तारीख से आपका जो कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि काउंसलिंग के लिए फिलअप किए जाएंगे वो आपका फिलअप होने वाला है। अब इसमें देखिए, सबसे पहले बहुत सारे ऐसे चीज़ें दिए गए हैं जो कि आपके काम के लिए नहीं है। आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन इसमें जो काम की चीज़ें हैं वो आपको हम समझाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आप यहाँ पे साइड में आएंगे ना तो यहाँ पे सबसे पहले आप देखेंगे ना तो इनका जो एप्लीकेशन फ़ी है उसके बारे में यहाँ पे जानकारी दिया गया है। तो एप्लीकेशन फ़ी की हम बात करें तो मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि अगर आप E W S, B C, E B C या फिर सामान्य वर्ग से आते हैं तो आपको जो है पाँच सौ रुपया का जो काउंसलिंग फ़ी है आपको देना होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि कोई एस सी एस टी है और दिव्यांग है उसको जो है साढ़े तीन सौ रुपया का पेमेंट यहाँ पे काउंसलिंग के लिए करना होगा। बाकी इन्होंने बताया हुआ है कि प्रथम, द्वितीय तथा तृतीय सूची के नामांकन के बाद कुल जितने विद्यार्थी का नामांकन उसके प्रशिक्षण संस्थान में होगा उन सभी विद्यार्थियों की कुल संख्या के अनुसार दो सौ रुपये प्रति विद्यार्थी की दर से कुल राशि डिमांड ड्राफ्ट आरटीजीएस निफ्ट के माध्यम से समिति द्वारा प्रशिक्षण संस्थानों की राशि भेज दी जाएगी। अतः कोई भी प्रशिक्षण संस्थान किसी भी विद्यार्थी से कोई आवेदन शुल्क एप्लीकेशन फ़ी नहीं लेंगे, ये बात यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है। परंतु नामांकन के दौरान नियमानुसार नामांकन शुल्क, एडमिशन फी व अन्य देय शुल्क, ऑर्डर एप्लीके अदर एप्लीकेशन फ़ी भी लेंगे, ठीक है। तो ये जानकारी यहाँ पे निकल के आ गया है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि सबसे पहले तो आप काउंसलिंग फॉर्म भरेंगे, ठीक है। तो काउंसलिंग फॉर्म भरने का जो डेट है मैंने आपको बता दिया कि बीस छः से लेकर जो है छब्बीस छः के बीच में अपना जो काउंसलिंग फॉर्म है वो भर सकते हैं।
जैसे ही आप काउंसलिंग फॉर्म भरेंगे उसके बाद आपका जो प्रथम चयन सूची है, क्योंकि आप जो भी कॉलेज का विकल्प देंगे उसमें जो भी कटअप जाएगा उस कटअप के बिहाफ पे प्रथम जो आपका मेरिट लिस्ट है वो दो सात को जारी कर दिया जाएगा। और जिनका भी प्रथम मेरिट लिस्ट में नाम आता है, यानी कि इंटीमेशन लेटर जारी होता है उसमें आपका नाम आ जाता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नामांकन की जो अवधि है, जो कि आप अपने डीएलएड कॉलेज में जाकर नामांकन ले सकते हैं, तो तीन सात से लेकर जो है आठ सात के बीच में अपना जो एडमिशन है अपने कॉलेज में जाकर करा सकते हैं। एडमिशन कराते समय कुछ डॉक्यूमेंट आपको देने होते हैं, डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग हम बात करेंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको देने हैं। बाकी यहाँ पे इन्होंने बोला हुआ है कि प्रशिक्षण संस्थान द्वारा पोर्टल पे लॉगिन कर अंतिम रूप से सीट अपडेशन का जो काम है वो नौ सात तक कर दिया जाएगा। उसके बाद इन्होंने बताया हुआ है कि विद्यार्थियों द्वारा नामांकन के जो भी बाद में स्लाइड अप की प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन जो आवेदन है उसकी अवधि दी गई है कि मान लीजिए अगर कोई आपको कॉलेज अलॉटमेंट कर दिया गया और वो आपको पसंद नहीं है तो स्लाइड अप भी आप कर सकते हैं। तो तीन सात से लेकर जो है आठ सात के बीच में अपना जो स्लाइड अप प्रोसेस है उसको भी आप ऑनलाइन कर सकते हैं। जिस विद्यार्थी का चयन प्रथम चयन सूची में कहीं भी नहीं होता है उसके लिए नया विकल्प भरने अथवा पूर्व के विकल्प में परिवर्तन करने की अवधि भी आपको देखने को मिलेगा। मान लीजिए आपने पहले जो कॉलेज का सिलेक्शन किया हुआ है और उसमें आपका प्रथम चयन सूची में आपका नाम नहीं आया, तो आप फिर से जो है विकल्प को सेट कर सकते हैं अपने कॉलेज का, ठीक है। उसके लिए आपको दस सात से लेकर जो है ग्यारह सात का मौका मिलेगा, जिसके बीच में आपको अपने कॉलेज का जो सिलेक्शन है उसको इधर उधर करने और अपने हिसाब से सेट करने का मौका यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इन्होंने बताया हुआ है कि आपका जो द्वितीय सूची है, यानी कि दूसरा जो मेरिट लिस्ट है बारह सात को आएगा, और जैसे ही दूसरा मेरिट लिस्ट आएगा उसमें अगर आपका नाम आता है तो आप तेरह सात से लेकर सोलह सात के बीच में अपना जो एडमिशन है वो करवा सकते हैं। फिर यहाँ पे लॉगिन करके अंतिम रूप से सीट का जो अपडेट है वो सत्रह सात तक किया जाएगा। और उसके बाद आपका जो है तृतीय सूची जारी करने का जो तिथि है उन्नीस सात बताया गया है, और बीस से लेकर बाईस के बीच में आप अपना जो एडमिशन है तृतीय सूची में अगर आपका नाम आता है तो करवा सकते हैं, ठीक है। बाकी तेईस सात तक आपका जो भी प्रशिक्षण संस्थान है द्वारा पोर्टल पर लॉगिन करके अंतिम रूप से सीट का जो अपडेटन है वो कर दिया जाएगा। तो इस तरह से जानकारी यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको जो है काउंसलिंग करते समय कम से कम पाँच और अधिकतम जो है तीस कॉलेज का सिलेक्शन करना होता है। तो उसमें आप कुछ गवर्नमेंट कॉलेज, कुछ प्राइवेट कॉलेज का सिलेक्शन करेंगे, ठीक है। और उसी में आपका जो है मेरिट बनेगा और उसी मेरिट के बिहाफ पे आपको जाकर जो है एडमिशन करवानी होगी, ठीक है। अब एडमिशन कराने के लिए कुछ महत्वपूर्ण जो है दस्तावेज आपको देने होते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपका भी नाम यहाँ पे आ गया, ठीक है। नाम आने के बाद क्या होता है कि सबसे पहले आपको जो है एडमिशन करवानी होती है। तो एडमिशन के लिए इन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट बताया हुआ है, जो डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए। सबसे पहले तो इन्होंने बताया हुआ है कि जो भी चयनित आवेदक होंगे उनको अपने जो भी संस्थान है उससे संपर्क करना होगा और वहाँ पे जाकर अपना जो है एडमिशन लेना होगा। एडमिशन लेते समय ध्यान रखिएगा कि जो भी आपको सूचना पत्र यानी कि इंटीमेशन लेटर जो आपका मेरिट लिस्ट डाउनलोड हुआ है वो आपके पास होनी चाहिए, उसको प्रिंट कर लेंगे क्योंकि वो लगेगा, ठीक है। पहला ये डॉक्यूमेंट आपका हो गया। उसके बाद जो भी अपना कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि काउंसलिंग के लिए आप भरेंगे उसको भी प्रिंट आउट कर लेंगे क्योंकि वो भी आपका लगेगा, ठीक है। और अन्य सभी मूल जो अभिलेख होता है वो भी आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे दसवीं बोर्ड का जो है परीक्षा का जो मार्कशीट होता है और जो भी उत्तीर्णता प्रमाण पत्र होता है वो आपके पास होनी चाहिए। फिर यहाँ पे बारहवीं परीक्षा का जो अंक पत्र होता है यानी कि मार्कशीट होता है, और यहाँ पे महाविद्यालय प्रत्याग पत्र होता है यानी कि सीएलसी होता है, प्रोविजनल प्रमाण पत्र होता है, आचरण प्रमाण पत्र है जो, जो कि आपके कॉलेज से ही मिलता है, टेन प्लस टू के बाद आपको देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र, कोई अन्य प्रमाण पत्र जो आवंटित संस्थान के द्वारा मांगी जाए यानी कि जो भी डीएलएड कॉलेज है वहाँ पे मांगी जाती है, कोई अन्य दस्तावेज तो भी आपको लेकर जाने पड़ेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि उन सभी प्रमाण पत्रों को आपको सेल्फ अटेस्टेड करके दो दो प्रतिलिपि आपको जो है तैयार करवा लेना है, यानी कि दो दो जो है फोटो कॉपी करवा लेना है, ओरिजिनल भी लेकर भी आपको डॉक्यूमेंट जाना है और जो भी फोटो कॉपी करवाइएगा उस पर जो है सेल्फ अटेस्टेड यानी कि सिग्नेचर जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके साथ ही साथ बोला गया है कि पासपोर्ट आकार के पांच रंगीन फोटो लेकर संबंधित जो भी वहाँ के प्राचार्य हैं उनसे संपर्क कर अपना नामांकन कराएंगे। यानी कि आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो सारे डॉक्यूमेंट आपको तैयार करवाना है, दो प्रति में दो फोटो कॉपी करवाइएगा, दोनों पे सिग्नेचर करिएगा, पांच जो है रंगीन फोटो आपके पास होनी चाहिए और जो भी आपका और ये सारे डॉक्यूमेंट है ओरिजिनल में भी लेकर आपको जानी है और वहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा कर अपना जो एडमिशन प्रोसेस है उसको फॉलो करवानी है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने जो है सभी जानकारी यहाँ पे बता दिया। स्लाइड अप का भी डेट यहाँ पे निकल जाता है कि मान लीजिए आपका जो भी मेरिट लिस्ट बन गया, जिस भी कॉलेज में आपका नाम आ गया उसमें आपको एडमिशन नहीं लेना है तो आप स्लाइड अप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्लाइड अप की जानकारी हमने दे दिया है कि कब से लेकर जो है कब तक स्लाइड अप कर सकते हैं, बाकी आप दूसरे कॉलेज का जो है चॉइस दे सकते हैं। तो इस तरह से मैंने जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। आप इस नोटिस को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर काउंसलिंग का फॉर्म भरना चाहते हैं तो उसके लिए आपको easy to net dot com यहाँ पे सर्च करना होगा। तो फर्स्ट में आपको easy to net dot com का जो ऑफिशियल वेबसाइट है देखने को मिलेगा, इसको यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। देख सकते हैं कि लाइव अपडेट में ही आपको मिल जाएगा बिहार deled counselling 2024, ठीक है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें जो है सभी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताई गई है कि सबसे पहले तो तीस हज़ार जो है सात सौ सीट पे आपका एडमिशन होने वाला है, जैसे कि मैंने आपको बताया। बीस जून 2024 आपका जो काउंसलिंग फॉर्म है वो भरे जाएंगे। कोई भी काउंसलिंग फॉर्म भर सकता है जो कि मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उसको टचअप कर लिया हुआ है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि डेट के रिगार्डिंग भी जानकारी दी गई है, एप्लीकेशन फ़ी भी यहाँ मेंशन कर दिया गया है और जो भी आपका एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड कटअप है उसकी भी जानकारी यहाँ पे दी गई है, कौन से कैटेगरी में कितना कटअप जाने वाला है। बाकी डॉक्यूमेंट का भी लिस्ट हमने यहाँ पे बता दिया हुआ है कि आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होनी चाहिए, मैंने ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से भी दिखा दिया। बाकी यहाँ पे नीचे आएंगे तो कल से जो है काउंसलिंग फॉर्म भरे जाएंगे तो यहाँ पे लिंक मिल जाएगा जिसके माध्यम से आप काउंसलिंग फॉर्म को भर पाएंगे। हालांकि हम एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें स्टेप बाय स्टेप बताएंगे किस तरह से आपको जो है कॉलेज का सिलेक्शन करना है, किस तरह से जो काउंसलिंग फॉर्म है वो आपको भरना है। तो प्लीज़ वीडियो जरूर देखिएगा, वो वीडियो हम लेकर कल आएंगे जिसमें सभी जानकारी को क्लियर करेंगे।
बाकी जो हमने ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको दिखाया हुआ है, आप यहाँ पे क्लिक करके उसको चेकआउट कर सकते हैं और जो भी इसका कटअप जाएगा वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे रिजल्ट अभी तक आपने नहीं यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है तो आप यहाँ से रिजल्ट को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे कॉलेज का जो लिस्ट है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा पहले ही जारी कर दिया गया था, तो उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग-अलग जो कॉलेज है उसका लिस्ट यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज दी गई है और कौन से कॉलेज में कितने सीटें हैं उसकी भी जानकारी दी गई है। जैसे कि मान लीजिए आपको कॉलेज का सिलेक्शन करना है ना, तो कुछ कॉलेज का जो लिस्ट आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। जो भी आपको कॉलेज में एडमिशन लेना है, जो कि आपके नियरेस्ट में हो सकता है, कुछ डायट हो सकता है, कुछ प्राइवेट कॉलेज हो सकता है, जिसमें आप देखेंगे ब्रैकेट में डायट लगा हुआ है ना, ये आपका सरकारी कॉलेज है, और बाकी जिसमें डायट नहीं लगा हुआ है, किसी अलग नाम से है, तो ये आपका प्राइवेट कॉलेज है, ठीक है। तो कम से कम जो है देख लीजिएगा, कम से कम पाँच और अधिकतम जो है तीस कॉलेज का सिलेक्शन आपको करना होता है। तो जिसमें भी आपको एडमिशन का प्राथमिकता देना है उसको फर्स्ट में रखिएगा, फिर सेकेंड में, थर्ड में, और इस तरह से अपना नंबर भी देखकर आपको जो है सरकारी और प्राइवेट कॉलेज यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके लिए हम वीडियो लाएंगे तो उसमें बताएंगे किस तरह से आप कॉलेज का जो सिलेक्शन है वो कर सकते हैं। बाकी मैंने सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।